आदाब, मैं नीता सिंह हाजिर हूँ हिंदुस्तान की सियासी, समाजी और इक्तिसादी सूरत हाल पर खास प्रोग्राम लेकर Yeh Hai India। हमारे इस खास प्रोग्राम में आज बात डैम रिहेबिलिटेशन की कोशिशों और उसकी उम्मीदों और इम्कानात की। जी हाँ, डैम या बांध एक तरह की रुकाव है जो पानी को बहने से रोकता है और बड़े पैमाने पर पानी के जमाव में मदद करता है। इससे बाढ़ आने से तो रुकती ही है, जमा किया गया पानी इरिगेशन और पानी से बिजली बनाने, पीने के पानी की ज़रूरतों को पूरा करने और बोटिंग के लिए भी ये मुमकिन बनाता है। हमारा ये देश बहुत बड़ा है और यहाँ डैम की तादाद भी ज़्यादा है और काफ़ी गुंजाइश भी है। लेकिन ख़ास बात यह है कि डैम हमारे मुल्क की तरक्की को रफ्तार देकर एक मॉडर्न नेशन बनाने में अहम किरदार निभाते हैं। इसी के मद्देनज़र हाल ही में यूनियन कैबिनेट ने dam rehabilitation and improvement project के फ़ेज़ टू और फ़ेज़ थ्री के काम को मंजूरी दे दी है। तो क्या है dam rehabilitation and improvement project और क्या है सरकार का प्लान, इसी पर बात करने के लिए हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं तीन खास मेहमान। मिनिस्ट्री ऑफ जल शक्ति के joint secretary Sanjay Awasthi, IIT Roorkee के प्रोफेसर एन के गोयल और ड्रिप के प्रोजेक्ट डायरेक्टर और सी गुलशन राज। आप सभी का welcome करते हैं हम अपने स्टूडियो में। इंडिया को किस तरह से मॉडर्नाइज कर सकता है ये, या फिर एक अलग स्थान पर ले जा सकता है, अगर हम बात करें इन वर्ल्ड, आपने कहा कि लीडर बन सकता है, और किस तरह के बेनिफिट्स ड्रिप से मिल सकते हैं?
देखिए, एक वैसे ये कोई साइंटिफिक स्टडी नहीं है, पर जो सिक्स या सेवन जो टॉप कंट्रीज़ हैं लार्ज डैम्स के मामले में, उनका डेवलपमेंट लेवल भी दुनिया में कुछ कुछ उसी क्रम के हिसाब से है, यानी कि एक कोरिलेशन कहीं ना कहीं हम देखते हैं उसमें।
हम्म जी हम्म
और डैम्स जैसा आपसे बताया, जो ये 43 परसेंट वाटर हम स्टोर करते हैं इनके रिजर्वॉयर्स में, ये बहुत ही प्रिस्टीन हालत में बड़ी अच्छी शुद्ध पानी ये होता है, क्योंकि उसका ध्यान ये किया जाता है कि जब शुरू में बरसात होती है तो जो थोड़ा सा मिट्टी वाला पानी होता है उसको ये पास कर देते हैं, उसके बाद जब साफ़ पानी आने लगता है तभी उसको स्टोर करते हैं।
हम्म
तो इस तरह का जो ये पानी का जो हमारा ये पूरा ये इतना बड़ा सोर्स है, उसको हमें देखभाल करना ये हमारी एक मजबूरी कह लीजिए।
जी
इससे इससे हम हम कहीं किसी तरह से बच नहीं सकते।
बच नहीं सकते।
दूसरी बात यह है कि जो हम ये जो प्रोजेक्ट कर रहे हैं उसमें जो हमने टेक्निकल एक्सपर्टीज़ हम खुद हासिल करेंगे, आत्मनिर्भर भारत की तरफ जब हम बात करते हैं तो हर प्रोजेक्ट में हम देखते हैं कि हम किस तरह से आत्मनिर्भरता अपनी बढ़ा रहे हैं। उसमें कई ऐसे इक्विपमेंट भी लगते हैं। और कुछ नहीं, एक छोटी सी बात है कि कहीं-कहीं सीपेज के लिए एक फैब्रिक से बना हुआ एक शीट होती है, तो वो भी अभी इंपोर्ट हो रही है। पर जैसा पता चला कि कुछ लोगों ने, कुछ लोकल मैन्युफैक्चरर्स ने उसमें इंटरेस्ट दिखाया है कि ये अगर आगे हम, हम इसको बना सकते हैं, तो उस तरह की भी एक इसका स्पिन, स्पिन ऑफ है। साथ में हमारा एस्टिमेट है जो कि बहुत ही कंजर्वेटिव है, 10 लाख मैन डेज का हम एम्प्लॉयमेंट अनस्किल्ड वर्कर के लिए जनरेट करेंगे इसके माध्यम से, और लगभग 2.5 लाख मैन डेज का स्किल्ड वर्कर के लिए हम ये एम्प्लॉयमेंट इसमें हम जनरेट कर रहे हैं।
जी।
तो इस तरह से आप ये देखें कि ये, इसका, इसका सिर्फ जब विशेषज्ञ जो हैं वो उसको सिर्फ डैम को ही देखते हैं, पॉलिसी के लेवल पे सारी चीज़ें देखी जाती हैं कि इसके आसपास हम क्या-क्या और भी हम चीज़ें कर रहे हैं और किस तरह से हम अपना साथ इस तरह का ये बढ़ा रहे हैं स्टेट्स के साथ काम करने का, क्योंकि वाटर स्टेट सब्जेक्ट है और वाटर जो, जो लोग इससे जुड़े हुए हैं वो इतना अहम है कि शायद हमें ऐसा लगता है कि सबसे ज़्यादा हीटेड डिबेट्स जब उस सर्कल्स में सबसे ज़्यादा वाटर को लेकर के होते हैं, तो ये एक बड़ी वो आप लोग सुनते होंगे, न्यूज़ देखते होंगे कि वाटर डिस्प्यूट्स ट्राइब्यूनल, ये सारी चीज़ें, तो क्या है कि वो बड़ा एक इतना एक सेंसिटिव इशू है कि उस पर अगर हम लोग इस तरह से साथ एक साथ बैठ करके और एक साथ मिल करके काम कर रहे हैं, वो एक बहुत बड़ी मिसाल है किसी और भी प्रोजेक्ट के लिए कि हम इसको साथ-साथ मिल करके कर सकते हैं।
हम्म। जी। बिल्कुल। हम्म। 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 सही कह रहे हैं। हम्म। सेंसिटिव इशू। जी। बिल्कुल।
तो जो इसके स्पिन ऑफ्स हैं, हम डैम की सेफ्टी स्ट्रक्चर आप दोनों जो विशेषज्ञ हैं उन पे छोड़ते हैं, पर जो पॉलिसी के तौर पे जो फ़ायदे हमें दिखाई देते हैं वो हम आपको ये बताना चाहते हैं।
हम्म। हम्म। जी।
तो उस तरह का है और आ, हम, हम लोग यही समझते हैं कि ये टेम्पलेट होगा कि आगे किसी भी तरह का हम कोई इस तरह का काम करें तो ये होगा।
जी। बिल्कुल, आपने तो काफ़ी सारे फ़ायदे गिना दिए, ना सिर्फ डैम रिहेबिलिटेशन के साथ साथ एम्प्लॉयमेंट जनरेशन भी होगा।
जी।
प्रोफेसर गोयल, आपसे जानना चाहेंगे कि आईआईटी रुड़की से आप हैं, अगर हम बात करें इंस्टीट्यूशंस की तो वो किस तरह से कंट्रीब्यूट कर रहे हैं इस प्रोजेक्ट में, उनका किस तरह से योगदान रहेगा?
जी, आईआईटी रुड़की जो ड्रिप प्रोजेक्ट है उससे ये 2015 में जुड़ा था।
जी।
और सबसे पहले 2017 में एक third national dam safety conference का आयोजन किया गया था फरवरी 2017 में। उसके बाद से फिर हम लोग जो है एक एमओयू में एमओयू का करार किया सेंट्रल वाटर कमीशन के साथ में, और जिसमें कि आईआईटी रुड़की के विभिन्न डिपार्टमेंट्स जो हैं वो जुड़े।
हम्म।
आईआईटी रुड़की के बहुत सारे डिपार्टमेंट्स हैं जो वाटर के एरिया में काम करते हैं, जिनमें मुख्य रूप से हैं department of hydrology, department of civil engineering, earth sciences department, architecture and planning department, earthquake engineering department, hydro and renewable energy department.
hmm hmm.
तो ये सब लोग मिलके जो है उसको उस एरिया में काम करते हैं। तो जब 2017 में हम जुड़े तो उसमें जो है 10 लैब्स का स्ट्रेंथनिंग जो है इस प्रोजेक्ट के तहत किया गया।
हम्म।
और उसके साथ साथ ही जो हम लोगों ने सीखा है उसके बेसिस पे 23 ट्रेनिंग प्रोग्राम्स आयोजित किए गए हैं। और चूँकि आईआईटी रुड़की की स्थापना ही जो है अठारह सौ सैंतालीस में Thomason college of civil engineering के रूप में हुई थी, और जिसका मुख्य काम था गंगा कैनाल के निर्माण का, और उस निर्माण के लिए जो आवश्यक जो मैन पावर थी, ट्रेन मैन पावर को सप्लाई ट्रेन करना।
हम्म।
तो अठारह सौ सैंतालीस से ही आईआईटी रुड़की इस उसमें जुड़ा हुआ है।
अच्छा।
और आज की उसमें जो है जैसे dam rehabilitation, dam safety, dam design का हर एस्पेक्ट आईआईटी रुड़की में किसी ना किसी रूप में डील होता है।
जी।
लेकिन इस ड्रिप फेज़ टू और फेज़ थ्री के माध्यम से हम लोग अपनी कैपेसिटी को फर्दर डेवलप करना चाहेंगे और उसमें निकट भविष्य में अभी जो एक इंटरनेशनल सेंटर फॉर डैम्स को स्थापित किया जाएगा और वो उसके लिए हम जो है central water commission, ministry of Jal Shakti और वर्ल्ड बैंक के सहयोग से उसे स्थापित करेंगे।
हम्म। जी।
और साथ ही साथ एक बहुत इम्पोर्टेंट है कि अगले सत्र से हम लोग एक masters programme dam rehabilitation and safety के ऊपर शुरू करने जा रहे हैं। और इसमें ये जो आईआईटी के डिफरेंट डिपार्टमेंट्स हैं, जैसे डिपार्टमेंट ऑफ हाइड्रोलॉजी है, डब्ल्यूआरडीएम डिपार्टमेंट है, डिपार्टमेंट ऑफ सिविल इंजीनियरिंग है और अर्थक्वेक इंजीनियरिंग डिपार्टमेंट, ये लोग इसमें सहभागिता करेंगे।
जी।
तो इस तरीके से आईआईटी रुड़की के जो डिफरेंट डिपार्टमेंट्स हैं, डिफरेंट एक्सपर्ट्स हैं, वो किसी ना किसी रूप से इससे जुड़े हुए हैं। दूसरे, हम लोग इस तरह के जो ट्रेनिंग प्रोग्राम्स हैं उसे भी आयोजित करते रहते हैं और कुछ स्पेशलाइज्ड मास्टर्स प्रोग्राम हैं आईआईटी रुड़की में, जैसे कि जो हमारा एम टेक इन हाइड्रोलॉजी है, M tech in water resources development है, M tech in civil engineering है, M tech in earthquake engineering है, M tech in renewable energy है, तो उस तरह के प्रोग्राम्स हमारे चलते रहते हैं।
हम्म। जी। जी।
और जैसे शुरू से ही, जैसे डब्ल्यू आर डी एम की स्थापना उन्नीस सौ सत्तावन में हुई थी, डिपार्टमेंट ऑफ हाइड्रोलॉजी 1972 से शुरू हुआ, इसी तरीके से डिपार्टमेंट ऑफ अर्थक्वेक इंजीनियरिंग भी काफ़ी पहले से स्थापित है।
हम्म। हम्म, हम्म।
तो इस लिहाज से शुरू से ही मतलब डेढ़ सौ साल से भी ज़्यादा से जो है वो हम लोग इस क्षेत्र में जुड़े हुए हैं और निरंतर काम कर रहे हैं।
हम्म, हम्म।
लेकिन इसमें सीखना, लगातार आगे बढ़ने की जो इच्छा है वो होना बहुत ज़रूरी है।
जी। हम्म।
और आईआईटी रुड़की में वो कम से कम मैं देखता हूँ कि वो इच्छा है। और हम लोग इस प्रोजेक्ट में सेंट्रल वाटर कमीशन के साथ में, फील्ड इंजीनियर्स के साथ में बहुत ही एक कोहेसिव वे में कंधे से कंधा मिला के चल रहे हैं और आगे भी चलते रहेंगे।
हम्म। हम्म, हम्म।
जी।
जी।
प्रोफेसर साहब ने जो कहा, मैं उसमें थोड़ा सा और ऐड करना चाहूँगा कि हमारा आईआईटी रुड़की के साथ मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग है। इसके तहत हम जो इनका अर्थक्वेक इंजीनियरिंग डिपार्टमेंट है उनके साथ मिलके कोलेबोरेशन करके एक हम वेब टूल बना रहे हैं जिसको हम seismic hazard assessment information system शाइसिस कहते हैं।
हम्म, हम्म।
इस होता क्या है, जब भी हम डिज़ाइन का जो डैम है उसका डिज़ाइन जो है या उसकी स्ट्रक्चरल स्टेबिलिटी को रिव्यू करते हैं कि इसमें रिहेबिलिटेशन की ज़रूरत है या नहीं, तो ये जो साइज्मिक पैरामीटर्स होते हैं ये जो है इनको हमें वर्कआउट करना पड़ता है।
जी।
अब जैसे मैंने बताया कि ओवर द ईयर्स जो हमारे पर्टि डैम्स हैं किसी विशेष जहाँ भी सिचुएटेड हैं वहाँ पे जो अर्थक्वेक के पैरामीटर्स हैं वो चेंज हो गए हैं, क्योंकि अर्थक्वेक जो है बीच-बीच में आते रहते हैं, उनकी जो इंटेंसिटी है, सीवियरिटी है, बढ़ती रहती है, चेंज होती रहती है, नए-नए आयाम स्थापित होते रहते हैं। तो हमारे पास एक ऐसा टूल होना चाहिए जिसकी मदद से ये जो हमारे डैम ओनर्स हैं इस टूल को प्रयोग करके डैम के लिए जो भी साइज्मिक पैरामीटर्स हैं उनको जो है आसानी से वर्कआउट कर सकें और देख सकें कि जो हमारा जो डैम है आज की डेट में उस तरह के पैरामीटर्स को सस्टेन करने की पोजीशन में है या नहीं।
जी।
तो आईआईटी रुड़की को हमने जो जो है ये वर्क दिया हुआ है कोलेबोरेशन के साथ, जो पेनिनसुलर इंडिया जो हमारा दक्षिण भारत का राज्य राज्य है जिसमें वहाँ पर जो डैम्स हैं उन डैम्स के लिए ये जो लोग हैं उस उसके लिए एक वेब टूल का जो है डिज़ाइन कर रहे हैं।
हम्म। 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 जी, आप, आप प्रोजेक्ट डायरेक्टर हैं गुलशन जी। फ़ेज़ वन के बाद किस तरह की लर्निंग्स हुई, या फिर बात करें कि स्टेट के साथ मिलकर काम करना पड़ता है, इंस्टीट्यूट्स के साथ मिलकर काम करना पड़ता है, किस तरह की चैलेंजेस फेस करते हैं और आगे उसको किस तरह से अब आगे फ़ेज़ टू या फ़ेज़ थ्री में इस तरह की परेशानियां ना आए तो किस तरह के मेजर्स आप उठाएंगे?
हाँ, ड्रिप फेज़ वन को इम्प्लीमेंट करने के बाद बहुत सारे हमें जो है लेसन्स मिले हैं और उन लेसन्स को हम जो है ड्रिप फेज़ टू और थ्री में जो है इम्प्लीमेंट करेंगे ताकि जो ये जो हमारा जो प्रोजेक्ट है बहुत अच्छी तरह से चले।
हम्म। हम्म।
हमने ये देखा कि हमारी जो स्टेट गवर्नमेंट्स हैं जिनके मोस्टली जो इन डैम्स को ओन करते हैं उनके पास जो है फाइनेंशियल रिसोर्सेज की जो है कमी हमेशा रहती है।
हम्म।
तो उसके रहते हुए हमने इस प्रोजेक्ट के अंदर एक कंपोनेंट इंट्रोड्यूस किया है कि अगर स्टेट गवर्नमेंट्स अपने किसी पर्टिकुलर डैम पर कुछ इस तरह की फैसिलिटीज़ डेवलप करना चाहे जिसकी वजह से कुछ रिवेन्यू अर्निंग होती है तो उसको हम जो है इस स्कीम में प्रमोट करेंगे।
हम्म।
बशर्त ये है कि उस जो भी हम रिवेन्यू जनरेट करेंगे इस प्रोजेक्ट में इम्प्लीमेंटेशन करने के बाद, जैसे कि अगर वहाँ पे मान लीजिए टूरिज़्म की कोई फैसिलिटी जो है वो जनरेट करते हैं, डेवलप करते हैं, या फिशरी कल्चर वहाँ पे फिशी कल्चर जो है उसको हम प्रमोट करते हैं, या हो सकता है कि कोई डैम ओनर ये चाहता है कि मैं अपने डैम में जो इतना बड़ा रिजर्वायर है पानी का उसके ऊपर मैं कोई सोलर प्लांट लगा दूँ जिसकी वजह से मुझे जो है रिवेन्यू जनरेट हो, तो उस रिवेन्यू का जो है पार्ट जो है कुछ हिस्सा जो है वापस उस प्रोजेक्ट पे आना चाहिए ताकि उस जो रिवेन्यू को अर्न किया है उसको हम जो है उस डैम की मरम्मत में, रख रखाव में, उसको ठीक तरह से उसके संचालन में खर्चा कर सकें।
हम्म। हम्म। जी।
तो इस तरह के जो कंपोनेंट हैं हम इस प्रोजेक्ट में जो है इंट्रोड्यूस करने की कोशिश कर रहे हैं।
जी संजय जी, जिस तरह की होप्स हैं सर को, तो उस दिशा में भी कुछ काम कर रही है क्या भारत सरकार? रेवेन्यू जनरेट करने के लिए कोई पॉलिसीज आगे हो सकती हैं क्या, कुछ देखने को मिल सकता है?
देखिए, ये तीन चीज़ें बताई, फिशरीज़ बताया और आपको टूरिज़्म बताया और साथ में सोलर बताया।
हम्म। हम्म।
तो सोलर एनर्जी जनरेशन की जब हम बात करते हैं तो ये हमें कभी आश्चर्य हो सकता है कि जब हम डैम इतना बड़ा ये रिजर्वायर है, इसमें हम सोलर एनर्जी की क्यों बात कर रहे हैं और क्या कर रहे हैं।
बिल्कुल।
तो मैं ये बताना चाहूँगा कि जो आज जो टेक्नोलॉजिकल एडवांसमेंट हुआ है सोलर एनर्जी में, वो इस कदर हो चुका है कि लगभग दो रुपये चालीस पैसे पर यूनिट के हिसाब से बिजली उसमें बन सकती है, बनती है।
हम्म हम्म।
तो यानी कि उसमें ज़बरदस्त गिरावट आई है, उसकी जो कीमत है और वो है। साथ में ये जो स्ट्रक्चर्स की बात या जो ये डिवाइसेस की बात हो रही है, ये फ्लोटिंग डिवाइसेस हैं। ये रिजर्वायर में फ्लोट करते रहेंगे और उनमें आप सूरज से वो सन से वो बिजली बनती रहेगी।
हम्म। हम्म।
साथ में उसका एक बड़ा इंटरेस्टिंग एक स्पिन ऑफ है, वो ये है कि उसमें इवेपोरेशन कम होगा।
जी।
जब आपने उसको कवर कर दिया रिजर्वायर को पूरा इस तरह की फ्लोटिंग डिवाइसेस से, तो उसमें रिजर्व जो एवेपोरेशन है, जो पानी नॉर्मल कोर्स में जो उड़ जाता है वो भी कम हो जाता है।
ओके। हाँ हाँ। हम्म। जी। जी।
तो एक फ़ायदा वो मिला, दूसरा फ़ायदा हमें ये बिजली का मिला।
जी।
तो इसके साथ साथ अगर किसी स्टेट से या किसी भी डैम ओनर से कोई और किसी तरह का सुझाव आया कि इसको करने से हम इसके इर्द गिर्द इंटीग्रेटेड वे में कोई हम ऐसी इकोनॉमिक एक्टिविटी कर सकते हैं जिससे कि डैम का तो भला होगा ही होगा, साथ में कोई रेवेन्यू जनरेशन होगा, तो उसके लिए बिल्कुल ओपन माइंड है।
हम्म। हम्म। जी। जी।
क्योंकि हम चाहते हैं as department of water resources कि डैम्स की जो इम्पोर्टेंस है वो एक आम आदमी तक, एक जो जो सारे हमारी सिटीजन्स हैं उन तक भी पहुँचे।
हम्म। हम्म।
खाली वो तभी उनके ध्यान में ना आए कि कभी किसी की फ़ोटो देख ली उन्होंने या उनको लगा तो रास्ते में जा रहे थे तो पता चला कि ये डैम है, तो उसके साथ साथ वो कितना अहम है और कितना इम्पोर्टेंट है वो भी वो तब जब उसके आसपास आप कई तरह की एक्टिविटीज़ आप जिसमें कि आप
हम्म। जी। हाँ। बिल्कुल।
सिटीजन्स को भी इन्वॉल्व कर सकें, तो उसके लिए हम लोग जी तो उसके लिए ओपन माइंड है, उसमें कहीं कोई ऐसा वो नहीं है।
जिससे उनमें इंटरेस्ट पैदा हो। हाँ, बिल्कुल।
हम लोगों ने तीन सिर्फ आपको बताया जो है ऐसा।
जी। जी, ओपन माइंडेड हैं जिस तरह से आप बता रहे हैं। प्रोफेसर गोयल आपसे जानना चाहेंगे कि आपने बात की तमाम तरह के कोर्सेज चल रहे हैं, आईआईटी रुड़की की बात करें तो, लेकिन जो ऑलरेडी एग्जिस्टिंग मैन पावर है तो कैपेसिटी बिल्डिंग के लिहाज से, कैपेसिटी इम्प्रूवमेंट के हिसाब से क्या उनको भी ट्रेन करने के लिए कुछ आगे किया जा सकता है क्या?
आईआईटी रुड़की में कुछ डिपार्टमेंट्स हैं जो कि स्पॉन्सर्ड ऑफिसर्स के लिए ही हैं, जैसे जिनमें डिपार्टमेंट ऑफ हाइड्रोलॉजी है, डब्ल्यूआरडीएम है, सिविल इंजीनियरिंग डिपार्टमेंट भी है काफ़ी हद तक, जिसमें कि जो इन सर्विस इंजीनियर्स हैं वो आते हैं और इन सर्विस इंजीनियर्स अपने दो साल की मास्टर्स प्रोग्राम करके जो है एमटेक की डिग्री लेके जाते हैं और वो अपने जो उनकी आ, उनके जो फील्ड प्रॉब्लम्स हैं अपनी डिजर्टेशन में उन फील्ड प्रॉब्लम्स के ऊपर काम करते हैं।
हम्म। अच्छा। ओके। जी।
इसके साथ साथ ही बहुत सारे शॉर्ट टर्म कोर्सेज का आयोजन हम लोग करते हैं।
जी।
तीसरे जो है जो आपका consulting sponsored research and consulting के थ्रू उसमें हम मदद करते हैं।
जी।
जैसे इसी के तहत मैं बताना चाहूँगा कि जैसे टिहरी डैम है तो टिहरी डैम के लिए inflow forecasting system for Tehri dam अभी हम लोगों ने डेवलप किया है और जो कि ये 2018 से सुचारू रूप से फ्लड फोरकास्ट को इशू कर रहा है।
जी।
इसी तरह का सिस्टम जो है एनएचपीसी के जो एक चमेरा थ्री प्रोजेक्ट है इनका हिमाचल प्रदेश में, उसके लिए डेवलप किया जा रहा है और जिसका करार अभी दो दिन पहले ही उनके साथ में हुआ है। तो डायरेक्टली इनडायरेक्टली जिस भी तरीके से हम जैसे अंडर ग्रेजुएट लेवल पे छात्रों को प्रशिक्षित करना, इन सर्विस इंजीनियर्स को प्रशिक्षित करना, देन कंसल्टिंग के थ्रू जो है डिफरेंट समस्याओं के ऊपर काम करना, रिसर्च प्रोजेक्ट्स के थ्रू काम करना, उस दिशा में निरंतर प्रयासरत हैं।
हम्म, हम्म। जी। अ, गुलशन जी, अ, बात कर रहे हैं हम डैम हेल्थ की बात कर रहे हैं, डैम सिक्योरिटी की, सेफ्टी की बात कर रहे हैं। क्या इससे रिवर एंड इकोलॉजी को भी फ़ायदा होगा या डाउन स्ट्रीम जो पॉपुलेशन, जो लोग रहते हैं, इन सब को भी, और किस किस, किन किन लोगों को फ़ायदा पहुंच सकता है इससे?
देखिए, जो डैम हैं हमारे लिए एक प्राइम सोर्स है वाटर सिक्योरिटी का, और अगर हम इन डैम्स को ठीक तरह से रख रखाव करके, इनकी सेफ्टी को इंश्योर करके कंट्री के लिए अगर हम वाटर सिक्योरिटी इंश्योर कर सकते हैं, तो इस वाटर सिक्योरिटी की वजह से हमारे जो ड्रिंकिंग वाटर की जो समस्या है उसको हम काफ़ी हद तक सॉल्व कर सकते हैं।
हम्म। हम्म।
इस वाटर सिक्योरिटी के साथ साथ हमारी जो है एक पावर सिक्योरिटी भी जुड़ी हुई है, क्योंकि जो हम हाइड्रो पावर जनरेट करते हैं वो पीकिंग डिमांड्स को मीट करने के लिए नॉर्मली हम यूज़ करते हैं। इसके अलावा ये जो पानी है, हमने जो अपना इतना भंडार किया हुआ है डैम्स के पीछे, इसकी इसको हम जो है इंडस्ट्रियल यूज़ के लिए भी यूज़ करते हैं।
हम्म, हम्म।
और इन सबसे ऊपर जो हमारे डैम्स में इतना पानी स्टोर्ड है, ये हमारी जो है एक फूड सिक्योरिटी के लिए बहुत ज़रूरी है, क्योंकि इसको हम जो है इरिगेशन के लिए भी यूज़ करते हैं।
हम्म।
तो ये जो वाटर सिक्योरिटी हमें डैम्स दे रहे हैं, इसकी वजह से आप देख सकते हैं कि ये हमारे जो लोग हैं डैम्स के आसपास रहते हैं या उससे दूर भी रहते हैं, उन लोगों के लिए किस तरह से ये जो है मदद कर रही है।
हम्म।
जहाँ तक रिवर्स की इकोलॉजी और एनवायरनमेंट की बात है, तो इसमें मेरा ये कहना है कि अगर हम डैम से कंट्रोल्ड रिलीजेस हमेशा करते रहें, जितनी की उसके लिए मिनिमम रिक्वायरमेंट है, तो हम जो रिवर राइन इकोलॉजी है और जो इन्वायरमेंट है उसको भी हम जो है ठीक तरह से मेंटेन कर सकते हैं।
जी जी, अ, प्रोफेसर गोयल, ये बताइए कि आपने बताया किस तरह से ट्रेनिंग डिपार्टमेंट में काम चल रहा है, और आर एन डी की अगर हम बात करें तो इस डायरेक्शन में और क्या कुछ कर रहा है आपका इंस्टीट्यूट?
आर एन डी के डायरेक्शन में जैसे ड्रिप प्रोजेक्ट के तहत ही, वैसे तो बहुत सारे एरियाज में जो है आई I T Roorkee काम करती है, ड्रिप प्रोजेक्ट के तहत ही हम लोगों ने
हम्म।
जैसे कुछ डिस्चार्ज मेजरमेंट की एडवांस टेक्निक्स हैं, क्योंकि जो कोई भी हाइड्रोलॉजिकल एस्टिमेट्स हैं वो ऑब्जर्वेशन बेस्ड हैं, तो आज की डेट में नॉन कॉन्टैक्ट बेस्ड मेथड्स जो हैं वो चल रहे हैं।
हम्म।
तो उस दिशा में हम लोगों ने चार साइट्स भागीरथी कैचमेंट में डेवलप की हुई हैं और अभी सेंट्रल वाटर कमीशन के सहयोग के साथ जो है तीन चार साइट्स पे और उस non contact methods, radar based discharge measurement की साइट्स को हम लोग डेवलप करेंगे। और बहुत सारे जैसे सिस्मिक हैजार्ड असेसमेंट टूल की तो बात इन्होंने की ही है, और कुछ हम लोगों ने लैब्स जो है डेवलप की है।
हम्म। हम्म, हम्म। जी।
तो कुछ लैब्स को मॉडर्नाइज किया है, कुछ लैब्स को जो है स्ट्रेंथन किया है, कुछ नई लैब्स डेवलप की हैं।
हम्म। जी।
तो फिर जैसे डिजाइन फ्लड एस्टिमेशन की एडवांस टेक्निक्स का को भी हम लोग जो है उसके ऊपर काम कर रहे हैं, फ्लड एस्टिमेशन फोरकास्टिंग के ऊपर काम कर रहे हैं।
हम्म, हम्म। जी।
तो जितने विभिन्न जितने दूसरे पहलू हैं इसके डैम उसके लिए उस पर हम लोग काम करते हैं।
जी। गुलशन जी, आपने काफ़ी कुछ बताया कि डैम रिहेबिलिटेशन के लिए किस तरह के मेजर्स उठा रहे हैं आप, लेकिन अगर इन शॉर्ट आपसे जानना चाहें तो कौन से इम्पोर्टेंट स्टेप्स हैं जो कि आप इस दिशा में उठा रहे हैं?
जैसे मैंने बताया कि ये जो प्रोजेक्ट है ये करीब 736 डैम जो हैं कंट्री के उनको एड्रेस करेगा, उनके जो रिहेबिलिटेशन रिक्वायरमेंट्स हैं या कैपेसिटी बिल्डिंग है लोगों की उसको करेगा। लेकिन हमारे देश में 5000 से ज़्यादा डैम हैं, तो जो बाकी डैम हैं, हमारा जो भारत सरकार है उसका उद्देश्य ये है कि उन डैम की जो सुरक्षा है, सेफ्टी है, सिक्योरिटी है, उसकी तरफ भी उतना ही ध्यान दिया जाए। और जैसा मैंने पहले बताया कि भारत सरकार का जो इसमें जो मेजर रोल है वो एडवाइजरी है, वाटर स्टेट सब्जेक्ट है। तो हम जो है जो राज्य सरकारें हैं उनको हमेशा एडवाइजरीज इशू करते हैं कि आप जो है अपने जो डैम्स हैं उनको अच्छी अवस्था में रखें, उनकी सिक्योरिटी सेफ्टी इंश्योर करें।
जी। जी।
लेकिन बहुत सारे ऐसे कारण हैं जिनकी वजह से इस तरह से हो नहीं पाता। और देखने में आया है कि कई बार बहुत सारे डैम्स जो हैं, कुछ डैम्स जो हैं फेल भी हुए हैं और उसकी वजह से काफ़ी जान माल का नुकसान भी हुआ है।
हम्म, हम्म। जी।
तो भारत सरकार ने ये फील किया है कि हमारे पास कुछ ऐसा एक लेजिस्लेशन होना चाहिए जिसकी वजह से ये जो हमारे डैम ओनर्स हैं उनके ऊपर एक लीगल बाइंडिंग हो जाए कि उन्हें अपने जो डैम्स हैं उनको प्रॉपर कंडीशन में रखना है, उनको प्रॉपरली जो है ऑपरेट करना है।
हम्म। हम्म।
तो इस दिशा में भारत सरकार ने अभी रिसेंटली ही एक डैम सेफ्टी बिल 2019 जो है उसके इनेक्टमेंट के लिए प्रयास किए हैं। ये बिल अब लोकसभा से पहले ही पास हो चुका है और मैं उम्मीद रखता हूँ कि ये बहुत ही जल्दी राज्यसभा से भी जो है पास होने के बाद एक लेजिस्लेशन बन जाएगा। तो इस तरह के अगर स्टेप अगर हम ले लेते हैं और उनके ऊपर इम्प्लीमेंटेशन शुरू करते हैं तो मुझे उम्मीद है हमारे देश के जितने भी डैम्स हैं उनकी कंडीशन बेहतर होगी और जिस पर्पज़ के लिए हमने उनको कंस्ट्रक्ट किया था वो सारे जो एडवांटेजेस हैं हमें लंबे टाइम तक मिलेंगे।
जी संजय जी, आपसे एक कंक्लूडिंग रिमार्क चाहूँगी मैं कि आ, आ, ये बताइए कि ड्रिप किस तरह से कंट्रीब्यूट कर सकता है इन शेपिंग न्यू इंडिया?
देखिए, जो हमारी कोई भी हमारे एसेट है जिस पे जिस जिसकी हमको बहुत ज़्यादा ज़रूरत है, जिसका जिसका जिसके ऊपर हमें फ़क्र करना चाहिए, जिस पे हमें गर्व होना करना चाहिए, उसके बारे में एक सहभागिता होनी चाहिए और सबको उसके बारे में जानकारी होनी चाहिए और एक बिल्कुल अच्छी जानकारी होनी चाहिए।
जी।
साथ ही साथ उन सब का देख रेख और रख रखाव उस हिसाब से जब हमारा कोई कीमती एसेट होता है तो हम उसको अपने घर में किस तरह से अच्छा रखते हैं, उसी तरह से उनके भी मन में ये बात होनी चाहिए या एक सिस्टम होना चाहिए जो कि उसको उस इम्पोर्टेंस के साथ देखे।
हम्म। हम्म।
तो कहने का ये मतलब है कि ये ये उस तरह उस दिशा में भी एक कदम है कि जो हमारी इतनी ज़रूरी चीज़ है और जो इतने ज़रूरी हमारे एसेट्स हैं जिसमें कि हम दुनिया में तीसरे नंबर पे हैं, जहाँ पे जहाँ तक हम बात करें उसकी, तो उसके बारे में जो सोच है और जो एक तकनीकी है वो सब हमारे पास ही होनी चाहिए और इस तरह से होनी चाहिए कि हम दूसरे देशों में भी उनको बता सकें कि अगर आपके पास इस तरह के एसेट्स हैं तो हम आपकी क्या मदद कर सकते हैं, कंसल्टेंसी हम दे सकते हैं, हमारे लोग और हम देश के तौर पे या इंस्टीट्यूशन के तौर पे, जैसे रुड़की आईआईटी रुड़की है, इन्होंने तो खैर ये पहल ले ही रखी है।
जी। हम्म। जी।
साथ ही साथ इसमें ये भी वो है, ये नॉर्मली सिविल इंजीनियरिंग का ही एक हिस्सा है जो ये वाटर मैनेजमेंट है और ये सारा, पर उस पर उस तरह से फोकस करना विद इन that vertical, ये चीज़ हर जगह हम लोग हम लोगों का यही विचार है कि ये हर तरह के आई आई टीज़ और ये जो एन आई आई टीज़ कुछ जो हैं उनमें इस तरह से जोर दे करके इसके बारे में पढ़ाया जाए, क्योंकि हमेशा यही कहा जाता है कि जो 21वीं या 22वीं सदी में जो लड़ाइयाँ होंगी वो पानी को लेकर के होंगी।
जी। हम्म। जी। बिल्कुल बिल्कुल।
तो हम अगर इसके लिए सजग रहते हैं तो कम से कम एक चीज़ हम पूरी तरह से मजबूत रहेंगे।
बिल्कुल। लोगों को अवेयर करना, उनको जागरूक करना भी मकसद है।
जी, और एक टेक्निकल अपनी एक्सपर्टीज़ भी हम अपने हिसाब से बनाएं जिसमें कि हमको किसी बाहर के देश की तरफ हमें देखना नहीं, हम अपने ही हिसाब से उसको कर सकें और दूसरे देशों को हम ये अपनी एक्सपर्टीज़ दे भी सकें।
तो इस फील्ड में तो कम से कम भारत आत्मनिर्भर हो ही जाए।
जी,
आप लोगों ने समय निकाला, संजय जी, गुलशन जी, प्रोफेसर साहब स्टूडियो में आए, आने के लिए आपका शुक्रिया।
Thank you.
धन्यवाद।
धन्यवाद, धन्यवाद।
उम्मीद करते हैं आपको हमारी ये पेशकश पसंद आई होगी।
हमारी आज की इस खास पेशकश में बस इतना ही। आप अपने सजेशंस और राय हमें ईमेल कर सकते हैं। इसके लिए हमारी आईडी है D D Urdu specials at Gmail dot com. इसी के साथ हमारी पूरी टीम को दीजिए इजाज़त। आदाब।